Hello friends, welcome to unlimited education. मैं हूं रिंकी कुमारी और बात करूंगी आज के न्यू टॉपिक पे। नाम है Trigonometry. तो आप लोग भी रेडी हो जाओ न्यू टॉपिक पढ़ने के लिए, ठीक है। बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है मेरे लिए और आप लोगों के लिए भी, ठीक है। तो आज हम लोग लेक्चर नंबर 1 पे बात करेंगे, जिसमें हम लोग सिर्फ बेसिक्स के बारे में बात करेंगे कि Trigonometry है क्या। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले है कि Trigonometry होता क्या है। देखो, पहले ही बता दे रही हूँ कि ये आप लोग पढ़ चुके हो, फिर से पढ़ना पड़ रहा है, तो ये मत बोलना कि मैम आप लोग जल्दी स्टार्ट करो, क्या पढ़ा रहे हो, ऐसा हम कुछ नहीं सुनेंगे। Trigonometry स्टार्ट कर रहे हैं मीन्स एकदम बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग बस समझना, और जो भी मैं न्यू कंसेप्ट आप लोग को बताने जा रही हूँ बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। मुझे लगता है कि शायद आप लोग ऐसा कभी आप लोग ट्रिक का यूज कभी किए नहीं होंगे, और जैसा बताऊंगी तो आप लोग उसे भूलोगे भी नहीं। तो चलो अच्छे से कंसंट्रेट होके देखना, ठीक है। सबसे पहले है Trigonometry है क्या। Trigonometry जो वर्ड है कितने सारे वर्ड से मिलके बना है। एक वर्ड यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ट्राई गॉन प्लस मैट्री, ठीक है। ट्राई का मतलब होता है तीन, ठीक है। गॉन का मतलब होता है भुजा, ठीक है। और ये त्रिभुजा, तीन भुजा से मिलके क्या बना है मेरा ट्रायंगल। क्या बना है? ट्रायंगल, जिसको हम लोग त्रिभुज बोलते हैं। मैट्री का मतलब होता है मेजरमेंट। कहाँ से लिया गया है? तो मेजरमेंट से। और मेजरमेंट हम लोग किस में करेंगे? तो वो करेंगे ज्योमेट्री में। मीन्स कुछ कंसेप्ट हम लोग का ज्योमेट्री का भी है। तो आप लोग इतना सारा कंसेप्ट मीन्स ट्रायंगल का कंसेप्ट भी पढ़ेंगे और ज्योमेट्री का भी कंसेप्ट पढ़ेंगे। ज्योमेट्री क्यों? क्योंकि हम लोग यहाँ पे एंगल लेने वाले हैं, ठीक है, इसलिए ज्योमेट्री का यूज कर रहे हैं। और ट्रायंगल के कंसेप्ट पे ही मेरा पूरा Trigonometry है, तो आप लोग ध्यान रखना ये दो चीज, ट्रायंगल के बारे में और ज्योमेट्री के बारे में, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले है ट्रायंगल। तो याद रखना ट्रायंगल तो बहुत सारे हैं, लेकिन पूरा Trigonometry में सिर्फ हम लोग को यूज करना है कौन से ट्रायंगल के, तो वो है राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। चलो अब थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं। ये आपका कोई राइट एंगल ट्रायंगल है। राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब क्या होता है? एक कोण मेरा 90 डिग्री होना चाहिए, ठीक है। मान लेते हैं कि ये आपका कोई थीटा एंगल है, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल में थीटा के सामने वाले को क्या बोलते हैं हम लोग? परपेंडिकुलर।
ठीक है, जिसके साथ एंगल बनाता है उसे क्या बोलते हैं? बेस, और इसे क्या बोलते हैं हम लोग? हाइपोटेनस। ठीक है, चलो परपेंडिकुलर को हम लोग हिंदी में बोलते हैं लंब, बेस को बोलते हैं आधार और हाइपोटेनस को क्या बोलते हैं? कर्ण। ये सब तो बेसिक बात है, आप लोगों को भी पता होगा। ठीक है, परपेंडिकुलर को हम लोग हमेशा डिनोट करेंगे P से, आधार को B से एंड हाइपोटेनस को H से। याद रखना ये सब न्यू वर्ड नहीं है। परपेंडिकुलर का P लिए हैं, बेस का B लिए हैं और हाइपोटेनस का H लिए हैं। परपेंडिकुलर को हमेशा P से डिनोट करेंगे, बेस यानी B से और हाइपोटेनस को H से डिनोट करेंगे। ठीक है, चलो ये तो देख लिए। चलो एक न्यू कंसेप्ट और बताते हैं। हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, कोई जल्दी नहीं है, ठीक है, क्योंकि टाइम लेके अगर बताएंगे तो आप लोग के भी माइंड में आराम से घुसेगा। ठीक है, तो आप लोग देखना। चलो एक न्यू कंसेप्ट है, न्यू कंसेप्ट नहीं है ये तो ट्रायंगल का था, उसके बाद एक टर्म था ज्योमेट्री। तो ज्योमेट्री में हम लोग सबसे पहले क्वाड्रेंट के बारे में पढ़ेंगे। ये होता क्या है तो देखो, ये चीज आप लोग भी देखे होंगे, इसको बोलते हैं पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये है पॉजिटिव वाई एक्सिस, ये हो गया आपका निगेटिव एक्स एक्सिस और ये हो गया आपका निगेटिव वाई एक्सिस। इतना तो बात पता है। देखो इसको बोला जाता है फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसको बोला जाता है सेकंड क्वाड्रेंट, इसको थर्ड और इसको बोला जाता है फोर्थ क्वाड्रेंट। ठीक है, याद रखना इधर जो लाइन जो दूरी तय करेगा वो क्या होगा? पॉजिटिव। इधर जो दूरी जाएगा वो हो जाएगा पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ, मीन्स ये भी पॉजिटिव। इधर जो तय करेगा निगेटिव जा रहा है, मीन्स निगेटिव कोई भी डिस्टेंस होगा, और इधर जाएगा तो वो भी निगेटिव होगा। इतना सारा चीज आप लोग को क्वाड्रेंट में मालूम होना चाहिए, ठीक है, कि फर्स्ट ये, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। ठीक है, चलो धीरे धीरे हम लोग सब चीज सीखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में आप लोग पढ़े होंगे Trigonometric Ratio क्या होता है।
Trigonometry, मैट्रिक कर दो, मैट्रिक रेशियो, वो होता है आप लोग का साइन रेशियो, जिसको हम लोग साइन बोलते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइन। देखो चलो एक फिगर बना लेते हैं। आपका ये कोई फिगर है, ठीक है, ये एंगल थीटा दिया हुआ है, तो ये परपेंडिकुलर, ये बेस और ये हाइपोटेनस, ठीक है। तो साइन थीटा, थीटा के टर्म में अगर निकालते हैं तो साइन थीटा बराबर यहाँ पे क्या होगा, P by H, perpendicular by hypotenuse, ठीक है। इसी तरीके से आप लोग कोसाइन रेशियो, कोसाइन रेशियो जिसको हम लोग कॉस थीटा बोलते हैं, is equal to क्या हो गया, cos theta is equal to base by hypotenuse. तीसरा है टेंजेंट, जिसको हम लोग टेन थीटा बोलते हैं, जिसको P by B। देखो मेनली हम लोग को तीन ही ratio, sine ratio, cosine ratio, tangent ratio, लेकिन जब इसको हम लोग उल्टा करते हैं तीनों को तो तीन रेशियो और फाइंड होता है। वो होता है साइन का उल्टा cosec, cosine cosine cos theta का उल्टा सेक और टेंजेंट का उल्टा कोटेंजेंट यानी कॉट थीटा। लेकिन आपका मेनली यही साइन कोसाइन टेंजेंट है, ठीक है। अब सबका अगर उल्टा करते हैं, कॉसेक साइन का अगर उल्टा करते हैं तो ये होता है cosec, cosec theta is equal to क्या हो जाएगा, तो ठीक इसका उल्टा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका h by P cosine यानी कॉस थीटा, और इसका जब रिवर्स करेंगे तो ये होगा सेक थीटा, और इसका क्या हो जाएगा तो h by B, और टेंजेंट का होता है कोटेंजेंट यानी cot theta is equal to b by P। आपका यही छह रेशियो है, sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट, ठीक है। देखो इस सबको याद करने का आप लोग के पास एक ट्रिक बताती हूँ, आप लोग ट्रिक याद कर लेना। ट्रिक क्या है तो वो देखो, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये आप लोग 10th से ही जानते होंगे, ठीक है। बहुत बेसिक सा ये ट्रिक है याद करने का। बहुत लोग भूल जाते हैं कि साइन का क्या होता है फॉर्मूला, कॉस का क्या होता है, टेन का क्या होता है, कॉसेक सेक कॉट का क्या होता है, ठीक है। तो अगर आपको ये फॉर्मूला याद है तो आप लोग साइन कॉस टेन आराम से याद कर सकते हो। ये जो हो गया आपको याद कर लो, ये साइन है, ये कॉस है, ये टेन है, ठीक है। अब ठीक इसका रिवर्स कर दो तो ये हो गया कॉसेक, कॉस का हो गया सेक और टेन का हो गया कॉट। ये चीज याद है तो आप लोग देखो कितना आराम से याद करते हो। साइन का पूछेगा यानी P by H perpendicular by hypotenuse, cos का पूछेगा तो बेस बाय हाइपोटेनस, टेन का तो परपेंडिकुलर बाय बेस, और ठीक इसका रिवर्स कॉसेक का पूछेगा तो हाइपोटेनस बाय परपेंडिकुलर, सेक का पूछेगा तो हाइपोटेनस डिवाइडेड बाय बेस, और कॉट का पूछेगा तो बेस डिवाइडेड बाय परपेंडिकुलर। ये बहुत ही इजी तरीका है। अगर आप लोग को इस तरीके से फॉर्मूला याद नहीं होता है तो आप लोग इस तरीके से भी याद कर सकते हो, ठीक है। पंडित बद्री याद नहीं हो रहा है तो आप लोग कहीं लिख लो, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ऊपर वाले लाइन में हो जाएगा साइन कॉस टेन और ठीक इसका रिवर्स हो जाएगा कॉसेक सेक और कॉट। ये आपका याद करने का तरीका था, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, आप लोग एक जगह नोट करके लिख लो, नोट करके ये चीज लिख लेना। Sine theta is equal to 1 by cosec theta होता है, 1 बाय कॉसेक थीटा। उसी तरह अगर कॉसेक थीटा पूछ दे तो क्या करोगे आप लोग, तो रिवर्स यानी 1 अपॉन साइन थीटा, ठीक है। उसी तरीके से देखो cos theta is equal to क्या हो जाएगा, तो 1 अपॉन सेक थीटा, ठीक है। और रिवर्स कर दो means sec theta is equal to क्या हो जाएगा, तो 1 upon cos theta. Tan theta is equal to क्या हो जाएगा, 1 अपॉन कॉट थीटा, और कॉट थीटा क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा 1 अपॉन टेन थीटा। इन सारे के बावजूद दो फॉर्मूला आपका और है। अगर साइन कॉस का वैल्यू पता है और पूछेगा टेन कैसे निकालना है, तो एक फॉर्मूला आपका ये हो गया कि tan theta is equal to हो जाएगा आपका sine theta upon cos theta, और कॉट थीटा तो ठीक इसका रिवर्स क्या, तो cos theta upon sine theta. ये आपका कुछ बेसिक सा बात था। देखो इतना ही, साथ में ये भी हो सकता है कि sine theta into cosec theta बराबर क्या होगा 1, cosec theta into sec theta is equal to 1, tan theta into cot theta बराबर 1, ठीक है। तो ये सब चीज बेसिक सा बात है, आप लोग भूलना ही नहीं, बहुत इजी है और अच्छे से याद हो जाएगा। चलो अभी जो भी कंसेप्ट पढ़ाई हूँ इस पे एक क्वेश्चन बताती हूँ।
कि एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। जैसे जैसे आप लोग को जो भी कंसेप्ट पढ़ाऊंगी वैसे वैसे आप लोग को एक एक क्वेश्चन भी करवाते जाऊंगी ताकि आप लोग को प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और आप लोग को भी टॉपिक पढ़ने में या थ्योरी पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। थ्योरी प्लस क्वेश्चन करते रहते हैं ना तो मजा आता है बनाने में और आगे देखने में। तो सबसे पहले चलो क्वेश्चन नंबर 1 लेते हैं। अभी तक जो भी पढ़े हैं उस पे ले रही हूँ। क्वेश्चन है कि 5 tan alpha is equal to 4 is equal to 4, ये गिवन है। तो आपको फाइंड करना है, फाइंड क्या करना है तो वो है 5 sine alpha minus 3 cos alpha divided by 5 sine alpha और प्लस 2 कॉस अल्फा। देखो अभी जो भी पीछे कंसेप्ट पढ़ाए थे Trigonometric Ratio, उसी पे ये क्वेश्चन है। 5 tan alpha is equal to 4 दिया हुआ है, तो आपको फाइंड क्या करना है, 5 sine alpha minus 3 cos alpha divided by 5 sine alpha plus 2 cos alpha. आप लोग क्या करोगे कि तुरंत क्वेश्चन आया नहीं कि तुरंत पेन उठा के सॉल्व करना शुरू करोगे क्या, tan alpha is equal to 4/5, ठीक है। इसको बोलोगे P, इसको बोलोगे B, तुरंत h find करोगे, h का वैल्यू कितना हो जाएगा, h का वैल्यू तुरंत आप लोग फाइंड करोगे कि p square plus b, p का स्क्वायर यानी 4 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर, ये 4 चौके 16 और 5 पचे 16 और 5 पचे 25, ये कितना हो गया 6 5 11 3 4 यानी √41। Tan alpha is equal to 4/5। Tan alpha का वैल्यू क्या होता है, p upon b, p यानी परपेंडिकुलर और बेस, और राइट एंगल ट्रायंगल में पता है कि कर्ण निकालने का फॉर्मूला होता है रूट अंदर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, तो यानी 4 का स्क्वायर प्लस 5 स्क्वायर, ऐसे करके निकालोगे। फिर यहाँ से P पता चल गया, B पता चल गया, H पता चल गया। अब आप लोग क्या करोगे, साइन की जगह रखोगे P by H, cos के जगह रखोगे B by H, और इस तरीके से आप लोग वैल्यू फाइंड करोगे, ठीक है। ये चीज आप लोग को नहीं करना है। अरे यार कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हो अब तो माइंड चलाओ कम से कम, ये सब बच्चों वाली हरकत नहीं करना है। एग्जाम नहीं दे रहे हो आप लोग 10th 11th या 12th का, जो इतना बेसिक सा मेथड का यूज कर रहे हो, थोड़ा माइंड को शार्प करो, ठीक है। देखो बनाना कैसे है, अप्रोच कैसे करना है। 5 tan alpha बराबर 4 दिया हुआ है और फाइंड करना है कि 5 sine alpha minus 3 cos alpha divided by 5 sine alpha plus 2 cos alpha. तो क्या करना है ये देखो, सबसे पहले आप लोग कॉस अल्फा कॉमन ले लो। अगर कॉस अल्फा कॉमन लेते हैं तो क्या होगा, वो हो जाएगा 5 sine alpha upon cos alpha, ठीक है, और माइनस 3 क्योंकि कॉस तो कॉमन ले लिए हैं, और डिवाइडेड बाय नीचे से भी कॉस कॉमन ले लो। अगर कॉस अल्फा कॉमन ले लेते हैं तो ये क्या हो गया, sine alpha 5 sine alpha और divided by cos alpha plus 2 हो गया। ठीक है, ये कॉस से ये कॉस कैंसिल हो गया, साइन अपॉन कॉस पीछे पढ़े थे अभी जस्ट, साइन अपॉन कॉस क्या होता है 10, तो आपका वैल्यू क्या निकला, ये हो गया 5 tan alpha minus 3 upon 5 tan alpha और प्लस 2। अब ऊपर देखो तो 5 टेन अल्फा का वैल्यू पता है क्या दिया हुआ है, 4, यानी वैल्यू क्या निकला 4 माइनस 3 और डिवाइडेड बाय 4 प्लस 2 यानी 1/6। देखो कितना इजीली बन रहा है, जरूरी नहीं है कि हमेशा कॉपी और पेन उठाएं और बस अपना बेसिक सा मेथड लगाना शुरू कर दें, ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, आप लोगों को किस तरीके से अप्रोच करना है थोड़ा सा वेट करो कि क्या करेंगे कि हमको टेन अल्फा को तोड़ने की जरूरत भी नहीं करना पड़ेगा। आराम से कॉस अल्फा कॉमन ले लिए, खुद ये 10 के फॉर्म में आ गया, 10 का वैल्यू पता है, आराम से मेरा आंसर कितना आया तो 1/6। ठीक है, अभी सिर्फ बेसिक पे ध्यान देना, अभी डिग्री उग्री कुछ कहीं नहीं अभी बात कर रहे हैं, जो बताई उस पे क्वेश्चन दी। ठीक है, अपना कंसेप्ट मत यूज करने लगना। चलो नेक्स्ट टर्म है, अब थोड़ा सा हम लोग क्वाड्रेंट के बारे में पढ़ते हैं। अब थोड़ा सा क्वाड्रेंट में एक स्टेप और आगे चलते हैं। First second third fourth quadrant तो बताए तो वो तो आप लोग देख लिए, अब थोड़ा सा डीप में चलो, सब कुछ हम लोग फिगर के माध्यम से देखेंगे। ठीक है, ये आपका 4 क्वाड्रेंट है, आपको पता है कि ये पॉजिटिव एक्स होगा, ये पॉजिटिव वाई एक्सिस होगा, ये निगेटिव एक्स एक्सिस होगा और ये निगेटिव वाई एक्सिस होगा। ठीक है, चलो सबसे पहले हम लोग फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करते हैं। फर्स्ट क्वाड्रेंट में हम लोग राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं। आप लोग गौर करना, राइट एंगल ट्रायंगल, क्या ये आपको राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है जिसमें ये आपका 90 डिग्री है। ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है। अगर ये 90 डिग्री है तो इसको हम लोग थीटा मान लेते हैं। अगर ये थीटा है तो क्या ये परपेंडिकुलर और ये बेस होगा। ठीक है, ये बेस है तो ये क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस यानी कर्ण। ठीक है, आपको बेस क्या दिख रहा है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे जो लाइन चल रहा है, मीन्स यहाँ पे बेस क्या है, तो आपका बेस पॉजिटिव है। परपेंडिकुलर क्या किधर जा रहा है, तो पॉजिटिव वाई एक्सिस पे जा रहा है, तो बोल सकते हैं कि आपका जो परपेंडिकुलर है वो भी पॉजिटिव होगा। और कर्ण तो हमेशा पॉजिटिव होगा, क्यों? क्योंकि कर्ण बराबर होता है p square plus b square, और कोई भी वैल्यू रूट के बाहर निकलेगा या रूट के अंदर रहेगा, कुछ भी होगा, जब h का वैल्यू फाइनली बाहर निकलेगा तो क्या होगा, वो तो ऑलवेज पॉजिटिव होगा। ठीक है, गौर करना क्या बता रहे हैं, आपका b positive है, p positive है और h तो आपका ऑलवेज पॉजिटिव होगा। तो जितना भी Trigonometric Ratio पढ़े थे, sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट, अगर p positive है, b positive है और h positive है, मीन्स कहने का मतलब आपका ट्रिगोनोमेट्रिक सारा रेशियो पॉजिटिव होगा। मीन्स फर्स्ट क्वाड्रेंट में, यानी फर्स्ट क्वाड जो आपका बना ये, इसमें Trigonometry का सारा रेशियो क्या होगा, सारा पॉजिटिव होगा। पॉजिटिव कहने का मतलब sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट। इसमें जो भी एंगल आपका रहेगा, यानी जितना भी Trigonometric Ratio बनेगा वो सारा पॉजिटिव होगा। एकदम बेसिक वाला मेथड जो आप लोग कहीं देखे भी नहीं होंगे, सब देखे भी होंगे तो क्या देखे होंगे कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट पॉजिटिव होता है, लेकिन क्यों होता है वो रीजन मैं आप लोग को बता रही हूँ, तो आप लोग ध्यान देना। क्यों होता है, क्योंकि base x positive x axis पे जा रहा है वो ऑलवेज पॉजिटिव होगा, परपेंडिकुलर पॉजिटिव वाई एक्सिस पे जा रहा है ऑलवेज पॉजिटिव होगा, और जब कर्ण निकालेंगे तो सिंपल सा बात है वो ऑलवेज पॉजिटिव ही होगा। यानी P positive है, B positive है, H positive है, तो मीन साइन कॉस टेन जिस इस छह में मेरा तो P, B और H पे ही ना बेस्ड है, यानी इसमें फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारा चीज पॉजिटिव होगा। ठीक है, चलो अब सेकंड क्वाड्रेंट में आते हैं। अब हम लोग सेकंड क्वाड्रेंट में आते हैं। ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट है, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट है, आपका ये 90 डिग्री हो गया, इसको आप लोग थीटा मानो। अगर ये थीटा है तो कहने का मतलब ये मेरा P हो गया और ये मेरा बेस हो गया और ये मेरा हाइपोटेनस हो गया। तो ये देखो तो आप क्या पॉजिटिव, यहाँ पे जो आपका ट्रायंगल बन रहा है, ये जो आपका ट्रायंगल बन रहा है इसका B देखो तो कहाँ जा रहा है, ये निगेटिव एक्स एक्सिस पे जा रहा है, मीन्स B negative होगा, H तो ऑलवेज पॉजिटिव है ये आपको भी पता होगा, और P positive Y axis पे जा रहा है, मीन्स P मेरा पॉजिटिव होगा। ठीक है, इस चीज को आप लोग ध्यान रखना।
अब बताओ साइन थीटा, एक चीज साइड में आप लोग लिख लेना कहीं, यहाँ पे बता देते हैं, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। ये साइन है, ये कॉस, ये टेन, ठीक है। इसी तरह ये कॉसेक, ये सेक और ये कॉट, ताकि आप लोग को भी ध्यान रहे। सेकेंड क्वाड्रेंट में जब आते हैं तो बोल रहा है कि P मेरा पॉजिटिव है, बेस निगेटिव है और H positive है। तो यहाँ पे पहले बताओ कि B मेरा कहाँ कहाँ निगेटिव, B का टर्म मेरा कहाँ कहाँ यूज होता है। तो B का टर्म यूज होता है कॉस में, सेक में, टेन में और कॉट में, क्योंकि कॉस बराबर b by h लिखते हैं, सेक बराबर h by b लिखते हैं, टेन बराबर p by b लिखते हैं और कॉट बराबर b by p लिखते हैं। यानी इस चार टर्म में मेरा b negative है, लेकिन h और p मेरा पॉजिटिव है, मीन्स साइन और कॉसेक पॉजिटिव है। तो बोल सकते हैं कि सेकेंड क्वाड्रेंट में आप लोग का, सेकेंड क्वाड्रेंट में आप लोग का सिर्फ साइन और कॉसेक, यही आपका दो पॉजिटिव होगा, यही आपका दो पॉजिटिव होगा। बाकी जो भी tan, cosec, tan, sec, cot और कॉस, ये चार आपका निगेटिव होगा। तो याद रखना, ठीक है। रीजन आप लोग को बता दी क्यों निगेटिव होगा, क्योंकि यहाँ b का टर्म निगेटिव है और b किस किस रेशियो में होता है, तो कॉस में होता है, टेन में होता है, सेक में होता है और कॉट में होता है। इसीलिए ये सारे आपके सेकेंड क्वाड्रेंट में निगेटिव होंगे और साइन और कॉसेक में पॉजिटिव होंगे, ठीक है। चलो हम लोग थर्ड क्वाड्रेंट की बात करते हैं। कलर इसलिए चेंज कर देती हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से दिख जाए, ठीक है। चलो थर्ड क्वाड्रेंट की बात करते हैं। थर्ड क्वाड्रेंट की बात करते हैं तो ये अगर मेरा 90 डिग्री है और इसको अगर हम लोग थीटा मान लेते हैं तो ठीक इसके सामने ये परपेंडिकुलर हो गया, ये हाइपोटेनस हो गया और जिसके साथ एंगल बना रहा है वो मेरा बेस हो गया। तो बेस आपका क्या होगा, वो होगा आपका निगेटिव, ठीक, निगेटिव एक्सिस पे है। P क्या होगा, तो P भी आपका निगेटिव होगा, क्यों, क्योंकि ये y axis पे होगा, ठीक है। और हाइपोटेनस तो ऑलवेज पॉजिटिव, क्यों, क्योंकि हाइपोटेनस बराबर क्या होता है, रूट के अंदर p square और प्लस b square, ठीक है। अगर निगेटिव p square करोगे तो भी वो बाहर जाके पॉजिटिव ही निकलेगा, ठीक है। तो ऑलवेज आपका h positive होगा। अब बताओ कि ये थर्ड क्वाड्रेंट में आपका कौन कौन सा Trigonometric Ratio पॉजिटिव होगा और कौन सा निगेटिव। ये देखो B आपका निगेटिव है, P negative है और H positive है। तो P और B negative है, तो एक P भी निगेटिव है और B भी निगेटिव है, ठीक है। यानी P और B किस में इस्तेमाल होता है, तो tan में होता है और cot में होता है। तो एक चीज ये बताओ कि tan theta is equal to P by B होता है, और आपका क्या दिया हुआ है, P भी निगेटिव में दिया हुआ है और B भी निगेटिव में दिया हुआ है। तो अरे भाई ये माइनस से माइनस कट गया, तो क्या आपका tan positive निकला, और tan positive है इसका मतलब cot भी पॉजिटिव है। तो क्या बोल सकते हो कि थर्ड क्वाड्रेंट में आप लोग का, थर्ड क्वाड में आप लोग का tan भी पॉजिटिव हो गया, tan भी पॉजिटिव हो गया और कॉट भी पॉजिटिव हो गया। मीन्स ये दो टर्म आप लोग का पॉजिटिव होगा और बाकी सारा निगेटिव होगा। पूछोगे क्यों, बोलोगे कि मैम यहाँ पे h तो पॉजिटिव है। अरे भाई तो h अगर पॉजिटिव है तो p negative, ऐसा तो कोई रूल नहीं है। अगर यहाँ पे b का टर्म लोगे तो b by h, कोई रूल नहीं है। P और b का टर्म ही निगेटिव दे रहा है, लेकिन दोनों अगर कैंसिल हो जाता है तो आपका पॉजिटिव बनेगा। तो tan अगर पॉजिटिव है तो बोल सकते हो कि cot भी पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो बोल सकते हो लोगों कि आप लोग का थर्ड क्वाड्रेंट में tan और cot positive होगा, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ क्वाड्रेंट है, तो फोर्थ में हम लोग देखते हैं, फोर्थ, चलो तो फोर्थ क्वाड में हम लोग देखते हैं कि इसमें क्या होता है। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में ये अगर 90 डिग्री है और इसको अगर हम लोग थीटा लेते हैं तो ये आपका परपेंडिकुलर हो गया, थीटा के सामने परपेंडिकुलर, जिसके साथ एंगल बना रहा है वो बेस और ये हाइपोटेनस। तो बेस आपका पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे है, यानी बोल सकते हैं कि बेस पॉजिटिव होगा, ठीक है। परपेंडिकुलर निगेटिव वाई एक्सिस पे जा रहा है, मीन्स परपेंडिकुलर निगेटिव होगा और हाइपोटेनस तो ऑलवेज पॉजिटिव। अब बताओ कौन कौन सा मेरा पॉजिटिव, कौन कौन सा Trigonometric Ratio आप लोग का पॉजिटिव होगा। तो b positive है, h positive है, तो b और h का कहाँ कहाँ यूज हो रहा है, तो b और h देखो तो cos और sec में ही यूज हो रहा है, b by h और h by b, यानी फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या हो जाएगा, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में cos theta और tan theta, cot theta और sec, ये दो चीज आप लोग का पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है, और बाकी सारा निगेटिव। P negative है तो याद कर लो ना, P जिस जिस में है, यानी साइन में भी निगेटिव, कॉसेक भी निगेटिव, टेन भी निगेटिव, कॉट भी निगेटिव, सिर्फ B और H positive है, मीन्स कॉस और सेक पॉजिटिव होगा, बाकी सारा निगेटिव होगा। ये क्वाड्रेंट का आप लोग का कहानी था, ठीक है। बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग था, चार कलर का भी यूज कर लिया, अच्छा लगा देखने में मुझे भी।
एक कलर का यूज करते तो शायद आप लोग भी समझ नहीं पाते। तो आप लोग को अगर नहीं समझ में आया तो खुद एक बार कॉपी पे अच्छे से ड्रॉ करना और खुद समझने की कोशिश करना। अगर नहीं समझ में आते हैं तो वीडियो को फिर से रिपीट करना और समझने की कोशिश करना कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में आप लोग के जितने भी Trigonometric Ratio है वो सारा पॉजिटिव होगा। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक पॉजिटिव होगा, थर्ड में टेन और कॉट पॉजिटिव होगा और फोर्थ क्वाड्रेंट में आप लोग का कॉस और सेक पॉजिटिव होगा, बाकी सारा निगेटिव होगा। देखो याद रखो, जितना अच्छे से याद रखोगे आगे आप ही लोग के काम में आने वाले हैं, नहीं याद रखोगे तो आप ही लोग को प्रॉब्लम होने वाला है, ठीक है, क्योंकि इसका यूज बहुत आगे तक है और Trigonometry बहुत बड़ा चैप्टर है आप लोग के मैथमेटिक्स का, ठीक है। तो इस चीज को आप लोग बहुत अच्छे से याद रखना। चलो इस पे बेस्ड हम लोग क्वेश्चन एक कर लेते हैं। देखो क्वेश्चन किस तरीके से आप लोग को पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, पहले भी बोल दी हूँ कि जिस तरीके से थ्योरी पढ़ाऊंगी उसी पे एक क्वेश्चन जरूर करवाएंगे ताकि आप लोग का भी जो डाउट है वो क्लियर हो जाए कि क्वाड्रेंट का यूज कैसे किया जा रहा है। देखो क्वेश्चन है आप लोग को, if theta is in second quadrant and एक कंडीशन आप लोग को दिया हुआ है, क्या है वो कंडीशन, तो दिया हुआ है 3 tan theta plus 4 is equal to plus 4 is equal to 0। एक कंडीशन दिया हुआ है 3 tan theta plus 4 is equal to 0, ठीक है। तो आप लोग को फाइंड करना है, फाइंड क्या करना है, तो वो है 15 sine theta plus 10 cos theta और -8 कॉट थीटा। ये चीज आप लोग को फाइंड करना है कि इसका वैल्यू कितना होगा। पूछोगे कि क्वाड्रेंट, देखो यहाँ पे क्वाड्रेंट की बात चल रही है, इस चीज को आप लोग ये मत करना कि छोड़ देना। बहुत लोग क्या करेगा कि direct 3 tan theta plus 4 equal to 0, तो tan theta का वैल्यू -4/3 निकालेगा और डायरेक्ट साइन थीटा निकालेगा, कॉस थीटा निकालेगा, वैल्यू पुट करके आंसर देगा। तो याद रखना कि आप लोग को गलत आ भी सकता है। क्यों? क्योंकि एक कंडीशन आप लोग को ये भी दिया हुआ है कि थीटा जो है वो सेकेंड क्वाड्रेंट से बिलोंग करता है, ठीक है। सेकेंड क्वाड्रेंट कहने का मतलब क्या, जो कंडीशन दिया हुआ है 3 tan theta is plus 4 is equal to 0, तो tan theta is equal to -4/3। देखो tan negative किस क्वाड्रेंट में होता है, पीछे देखो आप लोग, पीछे दिखा दिया है यहाँ पे कि tan theta negative. First quadrant में तो सारे के सारे रेशियो पॉजिटिव होते हैं, tan theta third quadrant में तो खुद पॉजिटिव है, मीन्स सेकंड और फोर्थ में निगेटिव होगा, ठीक है, सेकंड और फोर्थ में निगेटिव है, ठीक है। तो कहने का मतलब tan theta या तो सेकंड क्वाड्रेंट का है या तो फोर्थ क्वाड्रेंट का है, लेकिन क्वेश्चन में मेंशन कर दिया है कि आप लोग का थीटा जो है वो सेकंड क्वाड्रेंट का है, ठीक है। तो पहला प्रोसेस क्या है कि आप लोग को यहाँ पे tan theta बराबर होता है p upon b, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग h find कर लोगे और फिर वहां से sine theta cos theta cot theta का वैल्यू निकाल के यहाँ पे पुट कर दोगे, ठीक है। ये पहला प्रोसेस था। दूसरा प्रोसेस है कि हम लोग एक ट्रायंगल बनाते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। ये मान लेते हैं कि थीटा है, थीटा के आगे होता है परपेंडिकुलर, ये होता है बेस और ये होता है हाइपोटेनस। पी दिया हुआ है डायरेक्ट, सिर्फ हम लोग पॉजिटिव निगेटिव को अभी छोड़ दो, हम लोग सिर्फ वैल्यू लेते हैं। तो ये हो गया 4, ये हो गया 3, तो जनरली 4 और 3 दिया हुआ तो हाइपोटेनस क्या हो गया, वो हो गया 5, ठीक है। ये डायरेक्ट है। अब बताओ एक तरीका देखो, सेकंड क्वाड्रेंट में आपका क्या क्या पॉजिटिव होता है, तो सेकंड क्वाड्रेंट में आपका साइन और कॉसेक पॉजिटिव होता है। साइन कॉसेक कहने का मतलब पी और एच, तो बी निगेटिव होगा। तो डायरेक्ट आप लोग बिना कुछ सोचे समझे कि बी को निगेटिव कर देना, क्या करना, बी को निगेटिव कर देना, ठीक है। पहला प्रोसेस तो ये बताए थे, ठीक है। दूसरा प्रोसेस ये बता रहे हैं कि आप लोग tan theta में 4 3 का वैल्यू दिया हुआ है, आप लोग वैल्यू पुट कर लिए। बोल रहा है कि थीटा सेकंड क्वाड्रेंट में है, ठीक है। तो सेकंड क्वाड्रेंट में हम लोग साइन और कॉसेक का यूज करते हैं और दोनों पॉजिटिव होता है, यानी पी और एच पॉजिटिव होगा, क्योंकि साइन में भी पी एच होता है और कॉसेक में भी एच और पी होता है, ठीक है। तो पी और एच तो ऑलरेडी पॉजिटिव है, तो मेरा निगेटिव क्या होगा, तो वो होगा बेस, तो बेस is equal to -3 का वैल्यू आ गया। तो अब आप लोग यहाँ से साइन बराबर निकाल लो, साइन थीटा निकालते हो तो वो क्या होता है 4/5 p by h। Cos theta निकालोगे तो वो हो जाएगा -3/5, और एक दिया हुआ है कॉट थीटा, तो tan theta बराबर -4/3 है, तो कॉट थीटा नहीं निकाल सकते हो, तो -3/4 हो जाएगा। अब ये वैल्यू आप लोग यहाँ पे पुट करो तो वैल्यू कितना निकलेगा, 5 इंटू 4/5, ठीक है, और प्लस 10 इंटू कॉस थीटा का वैल्यू है -3/5 और माइनस 8 इंटू कॉट थीटा का वैल्यू क्या है तो -3/4। सारे वैल्यू को कैंसिल करो 5 से, 5 तिया 15, 5 से 5 दूनी 10, 4 से 4 दूनी 8। नेक्स्ट क्या हो जाएगा, 4 तिया 12 माइनस 3 दूनी 6 और माइनस माइनस प्लस 6, ये से ये कैंसिल हो गया तो आंसर क्या आया मेरा, आंसर आया 12। ठीक है, ये तरीका था। आपको जो तरीका पसंद आता है आप लोग डायरेक्ट PYB का भी कंसेप्ट लगा सकते हो, लेकिन ये सब बच्चों वाला कंसेप्ट हो गया। आप लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम का तैयारी कर रहे हो तो थोड़ा सा शार्प वे में कोई चीज बनाने की कोशिश करो। ठीक है, चलो आज के क्लास में देखो हम लोग कितना कुछ पढ़ लिए हैं। Trigonometry क्या होता है उस चीज के बारे में पढ़े हैं। Trigonometry में हम लोग राइट एंगल ट्रायंगल का ही यूज करेंगे और पूरा Trigonometry हम लोग का राइट एंगल ट्रायंगल पे ही बनेगा और थोड़ा बहुत ज्योमेट्री का भी यूज है। क्वाड्रेंट क्या होता है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। ठीक है, Trigonometric Ratio क्या होता है तो साइन को कॉस, टेन, कॉसेक, सेक और कॉट, और कुछ हम लोग ट्रिक पढ़े हैं। ठीक है, एक एक एग्जाम्पल भी ले ली है। क्वाड्रेंट, ये चीज आप लोग बहुत अच्छे से जान लेना, समझ लेना। ठीक है, क्योंकि अगर ये चीज आपको पता रहेगा तो आगे और अच्छे से क्वेश्चन क्लियर हो पाएगा आप लोग का। ठीक है, और समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आप लोग को। ठीक है, इस पे बेस्ड क्वेश्चन भी देख लिए। ठीक है, तो आज की क्लास में हम लोग सिर्फ बेसिक्स के बारे में जाने हैं। ये सब चीज आपको पता है, ये हम भी जानते हैं। ठीक है, लेकिन फिर भी इतने अच्छे से, जितने अच्छे से मैं ये क्वाड्रेंट्स के बारे में बताई हूँ, मुझे नहीं लगता कि आप लोग कहीं पढ़े होंगे। तो इसीलिए इस चीज को आप लोग अच्छे से नोटिस कर लेना, कॉपी पे भी खुद पहले बनाने की कोशिश करना कि आप लोग से सही बन रहा है कि नहीं। नहीं बन रहा है तो आप लोग फिर से वीडियो को एक बार अच्छे से चला के देख लेना कि कहाँ आप लोग को प्रॉब्लम हो रही है। ठीक है, चलो अगर कहीं अगर आप लोग को किसी भी टॉपिक में अगर प्रॉब्लम हो तो कमेंट में जरूर बता देना कि यहाँ पे प्रॉब्लम है, मैं नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करने की कोशिश करूंगी। अगर ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, कुछ इंटरेस्टिंग के साथ, न्यू टेक्निक न्यू ट्रिक के साथ। ठीक है, तब तक के लिए thank you.